जिसको जीतना है उसके प्रती सम्मार्ण थोड़े देता है जिसके हम मालिक है उसके हम मालिक है और भारत में उस शिक्षा को लेके आने का एक करण ये भी था वो आधुनिक है शायद भौतिक दुष्ट्री से अधिक जानने वाली उस समय की होगी ये करण नहीं था करण ये था कि यहां की मूल शिक्षा को उखाड़ देना क्यों को यहां के स्वत्व को पुल्ट करते तो विद्वानों को एकत्रीत करके एक विधान बनाया जिससे रूल अफ लौ कहा गया और उसमें सारी संपत्ति राजा की है स्वास्थे विभाग से प्रचार होता था कि इस तनपान मत कराओ क्योंकि उस समय का विद्वान मानता था आज बदल गया है पुरा उल्टा हो गया है क्योंकि विद्वान की माननेता बदल गई मावसार करने वाले शरावन मास में नहीं खाते मावसाहर करने वाले गुरुवार को नहीं खाते ये मावसाहरी है तो भी भारती है तो उन्होंने अपने आपको सग्यम की एक परत्मे रखा परमशद्धेय स्वामी जी आदर्णिय शेखावत जी आदर्णिय आदर्श गोयल जी उपस्थित मंचपर और सभी अपने गोष्ठी के बीच में मैं आया हूँ तो मेरे लिए सुविधा है कि जो मैं नहीं बोलूंगा या छूट जाएगा वो बात के लोग कहेंगे ऐसा मैं आपको कह सकता हूँ लेकिन जो मैं बोलने वाला हूँ अगर पहली बोला गया हूँ तो क्या करना ये सवाल है क्योंकि ये जो जलका विशय है उसके बारे में जब चर्चा करते हैं तो बार बार वही बाते आती है और वो अनिवारी है क्योंकि समस्या क्या है और समस्याओं का उपाय क्या है इसकी चर्चा हम लोग कर रहे हैं हम भारत के लोग है हमारा अपना एक मानस है हमारा अपना एक अनुभव है हमारी अपनी एक परिस्थिती है जो समान है और इसलिए हम बात करेंगे तो प्रामारिकता से जब बात करते तो वही बाते निकल कर आती है और जैसा यह अभी कहा ग तो प्रारंब कहां से करना ये सवाल आता है एक उपाय है जो आपने भी सुझाए और हो भी रहा है कि विमर्श वगरे के पचड़े में नव पड़ते हुए जितनी अपनी शक्ति है उतना कार्यक्षेत्र चुनना और उसमें इस मामले में क्या अच्छा हो सकता है वो करना वहां परियाप्त जल मिले वहां स्वच्छ जल मिले वहां जलसंपदा का अनादर न हो ये देखना तो उसमें से रास्ते निकलाएंगे और भारत जैसे इतने विस्तृत देश में एक प्रिस्क्रिप्शन सबके लिए लागो होगा ऐसा मान कर नहीं चलना चाहिए अनेक मामलों में हमारा भारत देश विश्व से अलग अनोखा देश है और आज हम ये जो जल की चर्चा कर रहे हैं क्यों करनी पड़ रही है तो कठना ही हुई जल का प्रश्ण खड़ा हुआ जल का संकट खड़ा होने जा रहा है और वो हमारे लिए संकट बनेगा हम होने नहीं देंगे मंत्री मोदे नहीं जो कहा वो हमारा संकल पर है वाटर वार्स जल युद्ध होने नहीं देंगे हम और भारत है तब तक नहीं हो गए बात बिल्कुल सही है लेकिन डर तो सबको यही लगता है तो प्रयास करना शुरू करना एक बात है वो करनी चाहिए परंतु कुल मिलाकर सारी दुनिया में इसका उपाय हमको देना है विश्व पटल पर एक उभरते विवे देश के नाते आज सारा विश्व यह जानना चाह रहा है कि विश्व जिन समस्याओं में से जा रहा है उसके हल के लिए भारत की कलपना है क्या है तो पुरा है विचार हम सबको करना पड़ता है और वो भी इस गोष्ठी में मैं समझता हूँ कि आ चुका है लेकिन उसको समझना बहुत आवश्चक इसलिए है कि हम सबको अगर प्रयास करने है अपने अपने प्रयास हम करेंगे अपने अपने जगल लेकिन ये संबंध इस प्रश्ण का संबंध जैसे हमारे अपने आचरंट से आता है वैसे आज कुल मिलाकर नीतियां जो बनती है उनसे भी आता है और गत धाईसो वर्षों में मानवजाती ने जो दिशा पकड़ी है उससे भी संबंध दीते हैं और इन तीनों में आए हुए परिवर्तन का योगदान इस समस्या के निर्मान में है और इसलिए इन तीनों के बारे में समझ कर चलना पड़ेगा अब ये ग्लोबल वार्मिंग वगरे वगरे इस सारी परियावार उनको लेकर जो समस्याएं है वो ऐसे बड़ी आधुनिक है 300 साल की समस्याएं है ऐसा क्यों हुआ उसके पहले भी हम थे उसके पहले भी हम जीते थे, खाते थे, पीते थे तो ये समस्याएं खड़ी नहीं हुई आज क्यों खड़ी हो गई तो उसका मुख्यकारण जो मानव जाती के विकास ने दिशा पकड़ी वो है और वो गलत दिशा इसलिए पकड़ी गई कि उसके मूल में जो विचार किया गया वो मूल में अधूरा विचार है और अधूरा होने के लाते अहंकारी विचार है वो पहली बात कि मनुष्य ये प्रकृती का अंग नहीं है वो प्रकृती पर विजय पाना चाहता है वो विजेता है और वो स्वामी है इस विचार के आदार पर जो जो हुआ उसमें प्रकृति के प्रती सम्मान कैसे रहेगा जिसको जीतना है उसके प्रती सम्मान ठोड़ी रहता है जिसके हम मालिक है उसके हम मालिक है लेकिन केवल भाउतिक जिनके सामने था ज्ञाने इंद्रियों से जितना प्रतित होता है और ज्ञाने इंद्रियों को विज्ञान के साधनों की मदद मिलने के बाद और जितना हम देख सकते उतना ही है जो हमें दिखता नहीं वो है नहीं यह अहंकार उसके पीछे है अगर कोई बात मुझे पता नहीं या मुझे समझ में नहीं आती इसका मतलब वो गलती है ऐसा विचार करके चाली दुनिया और उसी प्रणाली का वर्चस्व आज सारी दुनिया पर है उसी प्रणाली का जो शिक्षा का डंग था उसमें से हम सब निकले है हम यहां बैठे हुए लोग भी उसी शिक्षा में पले है और भारत में उस शिक्षा को लेके आने का एक करण ये भी था वो आधुनिक है शायद भौतिक दुष्टी से अधिक जानने वाली उस समय की होगी ये करण नहीं था करण ये था कि यहां की मूल शिक्षा को उखाड़ देना कोई को यहां के स्वत्व को पुष्ट कर दे तो भारत के भारतियों के लिए और एक बात है कि हमने अपनी जो सही दुष्टी और सही शिक्षा थी उसको उखाड़ के फेक दिया जो अधुरी दुष्टी आहंकारी थी उसको हमने ले लिया तो अब हमको अपने आपको पहले शुद्ध करना पड़ेगा क्योंकि प्रयोग तो होते हैं और ये आज की बात नहीं है जैविक खेती की बात है ये आज की बात नहीं है जैविक खाड तयार कैसे करें किसान अपने घर में जिससे देश को फरिटलाइजर का इंपोर्ट करना न पड़े सब किसानों को आसानी से खाड उपलब्द हो जाए खाड के लिए उनको क्रुशी उत्तन बाजार समिती से करजान लेना पड़े ये सारा सोच के विदर्भ में एक नारायन देवराव पांडरी पांडे थे उन्होंने एक कंपोस्ट खाड की पद्धती विकसित की उसके कई व्यापक प्रयोक किये और वो सफल पद्धती बनाई और उसका डाटा लेकर वो मंत्राले में गए तो मंत्र जी से तो मिलना हुआ नहीं बीच में जो थे उनसे हुआ उन्होंने तुरन दिन नहीं किया कि यह क्या है आचा बारत के विक्ति नहीं खो जाए बेकारी होगा और क्या क्योंकि हम लोग तो अविकसित देश है पास्यमयात लोग प्रकत लोग है और वो फ्रेटिलाइजर से देखो कितना बड़ा-बड़ा उत्पादन निकाल रहे हैं हमारा छोटा बहेंगन वहां का बड़ा बहेंगन कारेंट फ्रेटिलाइजर अब ये परब्रुत वृत्ति जब तक है न तब तक बहुत सी बाते ऐसी अधर में लटकी रहेगी तो हम सबके लिए एक बड़ा प्रबोधन आवश्चक है जैसे जलके विषय में प्रत्यक्ष जमीन पर प्रयोक शुरू है शुरू होने चाहिए और बढ़ने चाहिए उसका उप्योग तो है वैसे सर्वत्र ये प्रबोधन हमको देना पड़ेगा सर्वत्र हमको उस अधूरी दृष्टियों को निकाल कर एक संपूर्णता वाली दृष्टि को लाना पड़ेगा एकात्म समग्र दृष्टिकों ये शिक्षा में तयार हो आज वो शिद्धा हो रहा है कि वो दृष्टिकों उप्योगी है विश्व के आज की सारी समस्याओं का इलाज उसमें है उसके आधार पर हमने विचार किया हमारे देश में हम इतने वर्षों से खेती कर रहे हैं कम से कम 10,000 साल हो गए हमारी जमीने कभी बंजड नहीं होती अफरिका की कमारी जमीन पर पाश्चेत्य दंग से खेती हुई 400 साल बाद जमीने बंजड हो गई इसका विचार हम करते नहीं क्योंकि हमको लगता है कि वो जो करते है उसके परिक्षा की आवश्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् पड़ेगा हमारी प्रवंपरा ने हमको यह सिखाया है कि हम प्रकृती के अंग है प्रकृती के हम प्राड़क्ट है वास्तों में अभी आपने जग्जी वासुद्यूजी का संदेश सुना एक पहली बात उन्होंने कही कि प्रकृती का सम्मान करो उसके साथ सैयम से रहो यह हम रहते आए क्यों रहते आए इसलिए रहते आए कि हमको यह बताया गया उन्होंने वो बात कही जो रमण महरशी ने भी कही है उन्होंने कहा कि हमने जिनको देखाने ऐसे भगवानों की पूजा करते है ये तो प्रत्यक्षा भगवान है ये केवल उनका इन्यवंचन नहीं है या उनका आज कहने का तरीका नहीं है तो हमारे यहाँ भगवान की उसी की प्रिर्णा के द्वारा अपने आप बनी हुई आठ मूर्ती मानते है वो है पंच महाभूत, पृत्विया, पतेज, वायु, आकाश, सूरिय, चंद्र और जीव यह भगवान की प्रत्यक्ष मूर्तिया है किसी ने बनाई नहीं, वो है, सुर्ष्टी के निर्माण के साथ वो भगवत स्वरूप हमारे साथ है इसलिए हम गहते हैं जीव सेवा याने शीव की सेवा है इन महाभूतों में, सब जीवों में, अंतरिक्ष में, सूर्य और चंद्र ये हमारे बुद्धी और मन के भी प्रतिक है, लोगों की बुद्धी का आधर करना, लोगों के मन को समालना ये सारी बाते भगवान की पूजा है इसलिए इन सब बातों में पवित्रता की भावना है, और जो पवित्र है उसके साथ हमारा संयमित व्यवार हो गई, होना ही चाहिए ये अगर नहीं है, तो परियावरन की चिंता भी करेंगे, तो भी अतिवादिता पर चले जाएगे तो परियावरन की चिंता करनी है, इसलिए विकास बंद करो, ऐसे भी आंदोलन चलते है विकास को करना है, इसलिए परियावरन की चिंता मत करो, ये भी चलता है वहिचारिक दुष्टी से क्या चलता है एक बात है, लेकिन ऐसी बातों का लाब लेके अपनी जेवे भरने वालों के कारणा में इसके आदार पर चलते हैं और इसलिए पहली बात है कि ये हमारे लिए ये सुरुष्टी में ये अभिवेक्ती दैवी अभिवेक्ती है हमारे लिए पवित्र है जल के बारे में तो जल को हमारे क्या माना है तो सुरुष्टी उत्पन हुई है उससे वो जीव के निर्मान की स्थली है आदुनिक विद्ञान भी कहता है कि चैतन्य के साथ ये जो material matter था वो निश्पन्द अवस्था में या अभी उसकी अभिवेक्ति हुई नहीं थी तो primordial water था ऐसा बोलते है उसको water भी कहा है विद्ञान भी हमारे यह कहा है नार वो अवस्था है जब अव्यक्त ब्रह्म अव्यक्त अवस्था में आगया और वो दिखने लगा तो उसकी जो अवस्था थी उसको नार उसमें से जो तेज प्रकृत हुआ वो नारयन है और फिर उनकी जो प्रकृती बनी वो प्रवाई थी पहले हल चल वी वायू उसके कारण जो घर्शन हुआ उससे तेज उत्पन हुआ उस तेज मेंसे आपकी सुरुष्टी हुई आपकी सुरुष्टी मेंसे पृत्वी और जीवसुरुष्टी बनी तो सारे जीवन का मूल जल हमारे हमानते हैं उसको स्वच्छ करने वाला तो मानते ही है सारे रुगवेट के मंत्रों में ये भी कहा है कि सारे विश्वकी ओसे धिया तुम्में एकत्रित है अपने शरीर का पोशन करने वाला वर्धन करने वाला वही जले ये सारा हम कहते थे हम इसकी स्तुती करते थे हम नदियों को माता मानते थे हम जल को शुभकार्य में छिड़कते थे और ये ये बाते प्रचलित सारी दुनिया में थी आप किसी भी समाज में जाएए पूजा विधी में जल का उपयोग अनिवारिया है पवित्री करण में जलही होता है बबतिस्मा होता है या और कुछ होता है, सर्वत्र होता है इस पवित्रता की भावाना को वो शुद्द जडवादी जो अधुरा विचार है हंकारी विचार है उसने समाप्त किया फिर संतुलन की भावना भी चली गई और इसलिए उसका प्रभोधन उसके आधार पर नीतिया बनाना कैसे होता है यहने एक मुल्भुट जो गल्ती हो जाती है देश के जलसों साधनों को उप्योग करना है यह जलसों साधन किसके है तो rule of law कहता है यह राजा का है यह सारी संपत्ती राजा की है क्योंकि rule of law यह शब्द प्रयोक तब अस्तित्व में आया जब इंगलन की राज्ज संपता तो आ गई लेकिन जैव संपता जलसंपता वो तो जनता के पास है तो विद्वानों को एकतरित करके एक विधान बनाया जिससे rule of law कहा गया और उसमें सारी संपत्ती राजा की है अब उसकी प्रतिक्रिया भी होती है नहीं नहीं वो किसी का नहीं सारे समाज का है लेकिन यह राजा का भी नहीं है और यह प्रजा का भी नहीं है सबै भूमी गोपाल की ऐसे अपने आविचार है यह सब बनाया और जिसका है उसका नदी बनी है वो किसी राजा प्रजा इस राज्य के लिए उस राज्य के लिए उस देश के लिए इस देश के लिए नहीं जाती है वो सबको जीवो प्रदान करती सबको सश्य प्रदान करती सबको पोशन डेती है ये उसका जो जिवनकार यह है उसी के प्रकाश में उसके पानी के उप्योग का विचार होना चाहिए तो राजा प्रजा इस राज्य के लोग उस राज्य के लोग बैटकर विचार करे और समझदारी से बाटकर उसका विवार करे तो सभी जुक्य होंगे ये विचार पीछे जाता है फिर अधिकार का विचार आता है हम मालिक है तो हम में से कौन मालिक है सारी बाकी जो समस्याएं आती है जो पर्यावरण के विकास में पर्यावरण के रक्षन में बादा बनती है या विकास होने में बादा बनती है वो ऐसे ही संगर्शों से निकलती है हमारे जो दुर्टिय उसमें माना गया है कि ये सबका है ये सबका है ये सबकी प्रापर्टी नहीं है ये ये सबके लिए है सबको समझदारी से उसका उप्योग करना है ये बुद्धी बनती है उस बुद्धी के बनने से ऐसा होने के लिए कुछ छोड़ना पड़ता है मुझे अकेले को पानी चाहिए तो चाहे जितना मैं भर के ले जा सकता हूँ लेकिन भाई पानी का नल दो घंटे शुरू रहता है उसमें दस कुटुम्बो को अपना पानी भरना है तो रोज का जगडा नो हो तो हम कुछ बना लेते हैं और चलता है इस समझदारी से काम होता है तो धायर्य बढ़ता है और ये इसलिए होता है कि परंपरा से हमारे पास ये बाते आती है ये जो हमारी धी है दृती है, स्मृती है इसमें विकृती आ गई चरक समीदा में लिखा है अंतर जगत में या बाहिय जगत में या परियावरेन में ये जो असंतुल होता है विशमता होती है वो कैसे आता है ये धी, धृती और स्मृती में दोस्ट पैदा होता है उसके चलते काल, कर्म और इन में गड़बड होती है क्या गड़बड होती है इसका आयोग होता है अतियोग होता है या मिथ्ययोग होता है उसके चलते अपने मन में या बाहर परियावरेंड में विक्षोब होता है असन्तुलन पैदा होता है विशमस्थिती पैदा होती है और इसलिए इसको बिना लाए इन सब बातों का विचार कैसे करना उप्योग कैसे करना ये जब सब सोचेंगे तो सर्वत रहे सुधार आएगा इस आधार पर हमको सारी बातों को सोचना पड़ेगा अभी जो प्रयोक चल रहे है बिना किसी के पता इसे स्वामी जी कोलापुर में प्रयोक कर रहे है संतसीचवाल जी का आपने बताया भारत वर्ष में ऐसे प्रयोक चल रहे है देख देख के लोग उप गए और लोगों ने शुरू कर दिया राजेन्ड सिंग जी ने उदर राजसान में तालाव को लेकर इतना बड़ा काम किया कई बाते ऐसी है तो ये लोगों ने जो शुरू किया लोगों के पास में तो वो पास्टा टिशिक्षा नहीं थी संसादन नहीं थे सत्ता बल नहीं था तो उनको परमपरा से जो मिला जो सिखने को मुला उसके आधार पर उन्हें शुरू किया और उसके आश्चेरेकार पढ़ना माज मिल रहे है ये प्रयोग मिलकर भी अब चल मुक्ति का मार्ग दिखाने के लिए सक्षम हो रहे हैं ये हुगा ये बहुत ज़्यादा समय अब नहीं लगने वाला आने वाले दस वर्षों में इन सारी बातों का क्या हल है ये जैसे विद्वानों की गोश्टियों में बताया जाएगा वैसे प्रत्यक्षा लोगों के कर कि वाल ईखरने में देखने को मिलेगा, है कि ए इसको जोड़ी होनी चाहिए नीतियों की ही जैसे नदियों के अभिरलता की बात है फ्लो की बात आपने की इस बिल्कुछ सई ही बात तो गंगा इतनी सुद्ध क्यों रहती है वैं बैक्ट्रियोफाज है जगना में यहाप ह अनेक बाते हैं परन्तु और एक कारण है कि हिमाले के उधर से वो गंगोत्री से उतरती है नीचे तो उसका आवेग इतना प्रचंड होता है कि समुद्र को मिलने के एकात किलोमेटर पहले नदिया खारी हो जाती है सारी गंगा दो किलोमेटर अंदर तक समुद्र को मिटा करत अब यह उसका फ्लो बना रहे है उसके अविरलता बनी रहे तो गंगा का गंगत वो भी बना रहेगा हमको सोचना पड़ेगा नदियों पर बांद बनाने चाहिए कि नहीं भाई इरिगेशन के लिए आवश्चक है नहीं तकनीक है नहीं बनाएंगे बिलकुल ऐसा कहेंगे तो भी अतिवादिता होगी तो कुछ मात्रा में इन सारे पंच महाभूतों का नियंतरन हमको करना पड़ता है उपयोग करना है तो हाथ में लेना पड़ेगा हाथ में लेना है तो नियंतरन करना है भगवान की पूजा करते समय भी उनकी जो मूर्ती रहती है उसको हाथ में लेने पड़ता है न एसा लेना पड़ेगा नियंत्रन करना पड़ेगा लेकिन उनका अनुमोदन भी करना पड़ेगा बाना नधियों का स्वभाव है रोकना कृतिरिमता है थोड़ी मातरा में उसका उपयोग करना कोई बात नहीं लेकिन कितनी मात्रा में करना विचार करो बहना नदियों का स्वभाव है बहना पवन का स्वभाव है इस बहने में अवरोद आ गए या पवन के बहने में परवत वकर थे उनकी रचनाय बदल दी हमने खोट डाला सब तो भागवत पुराणाय में वर्नने कलियोग में क्या होगा उसमें एक बात ये भी है कि सारे परवतों को माइनिंग करके खोट डाला तो फिर पवन का जो उप्योग होता है वर्षा का वहन करने में वो नहीं फिर वो तो हवा है बैके ले जाती है ऐसा हो गया ऐसा वर्नन है तो ये इन सारे पंचा महाभूतों के उप्योग के बारे में उसका अनुमोधन भी करना है उसका नियंत्रन भी करना है दोनों में अतिवादिता की तरफ न जाते हुए उसकी मर्याना बैठके रिष्चित करनी पड़ेगी नीतियों में उसको लाना पड़ेगा हो रहा है ये विचार हो रहा है यानि मैं ये हो नहीं रहा है ऐसी तकरार नहीं कर रहा हूँ इस दिशा में जा रहे है लेकिन हम सब लोगों को ही जाना है और हम सब लोगों का एक संकट है कि ये जो हमारी परंपरा से आई हुई दुर्ष्टी है आज हमारे यहां जो सुशिक्षित वर्ग है संपर्ण वर्ग है उसके पास वो नहीं है वो जितनी बची है उतनी बची है सुदुर जंगलों में और देहतों में वहाँ से खोच-खोच के हम निकाल रहे हैं तो ये सभी को सीखना है वहाँ भी सीखना पड़ेगा विद्यान की बात है विद्यान विद्यानिक पुर्ती होनी ही चाहिए हमारी सारी परंपरा ये विश्वास रखने पर विश्वास नहीं करती हमारे अध्यात्म को सिखाने वाले पंधसंपरदाई भी विश्वास रखने को नहीं कहते वो कहते कि हमको ऐसा प्रतित हुआ है तुम करके देखो तुमको क्या प्रतित होता है तुम जानो संतफ परिक्षान यतरत भजन दे ऐसा कहा है तो ये हमको करना ही है और वईद्ञानी कुछ भी नहीं करना है लेकिन वईद्ञानी क्या है जो न्यूटन के जमाने में मान्यत आये थी कई आज बदल गई है क्योंकि कई बाते आज गलत पाई गई है वो विद्ञान याने न्यूटन के जमाने में जो किताब लिखी उसको सत्यमानना ये नहीं है तब से जो विचारधारा मिली एक बहुतिक विद्ञान में उसको विकसित करना अपने अनुभाव से सतत शोधन प एक एक जमाना था जब हमारे और स्वास्थे विभाग से प्रचार होता था कि इस तनपान मत कराओ क्योंकि उस समय का विद्ञान मानता था आज बदल गया है पुरा उल्टा हो गया है क्योंकि विद्ञान की मान्यता बदल गई है अब विद्ञान का जन्मा बहुत बहुत आदूनी के उसमान से तो हमारी परमपराए इतने वर्षों से चली है प्रत्यक्ष जमिन पर चली है उसने इतने बड़े देश का विविधता बड़े देश के समाज का धारण पालन पोशन किया है इतने दिनों से हमारे यहां कि प्रकृति को सुरक्षित रखा है और हमारे आ सात अलवार के लिए स्ट्रील प्रोडक्शन आठ लोग भट्टी उठा कर ले जाते थे जिसको चाहिए उसके आंगन में कराते थे उस प्रती का लोहा आज भी बनना कठिन है ये भी सिद्ध हुआ है न जंगने वाले लोहें के खंबे हमारे याँ गड़े है अपने देश के म हमारी जमीन बराबर उर्वर बनी है और आज भी हमारे जमीन के हमारे जल के गुण कुछ मातरा में कायम है क्यों है वो भी एक ज्ञान है उसको केवल यहां का है इसलिए बेकार मान कर छोड़ेंगे तो नहीं होगा इसलिए हम निकाल रहे उसका प्रयोग कर रहे लेकिन ये सब ज्ञान के आज के प्रचलित प्रवा में लाकर हमको स्थापित करना पड़ेगा इस दुरुष्टी से नीतियों का भी बड़ा महत्पर रहता है लिकिन ये सब कहने के बात भी जो एक बात यहां कही गई वो फिर भी दुरुवा है कि आखिर ये सारा परिवर्तन कैसे होता है परिवर्तन मेरे से प्रारंब होता है मैं अभी जल पर यहां पर व्यक्वान दू और मैं अपने विवार में जल को न बचाऊं तो कैसे होगा क्योंकि सारे संकृट का उपाय कया है जल का भंडारन बढ़ना चाहिए हमारे आथ आलाव उगरे की विवस्था थी जितनी बची खुची हो उसको बचाए जितनी बढ़ा सकते बढ़ाए और कुछ कर सकते करे परंपरागत तरीके हमारे आथ बने है उनको अपना है नए तरीके जो उपयोगी है उनको ले क्योंकि जल पुर्थवी की एक संचित संपत्ती है वो अपने लिए एक निश्चित मातरा मिली है उसी की भाब बनती है वो मेगो के द्वारा वर्षा कर आती है हम खाते पीते है निकाल देते है वो तरह तरह से प्रक्रिया होके बाब बनके फिर से जाता है फिर से गिरता है इसमें उसका जो लास होता है वो कम से कम होना चाहिए इसलिए जितना गिरता है उतना पूरा का पूरा हम कैसे स्टोर कर सके इसका उपाय करना चाहिए दूसरा विना कारण ज्यादा जल खर्चा करने वाले तरीके जैसे फर्टलाइजर का उधारन में दिया खुब पानी खाती है जमीन उसके कारण और अन्न को भी विश्युक्त बनाती है क्यों करना बड़ी मात्रा में पशुहत्या ये पानी के वेको बढ़ाती है मनुष्य केवल अपने खाने के लिए जो करता है वो भी वैद्यानिक दूस्टी से शाकाहार अच्छा है ऐसा मानते है लेकिन बदलने में समय लगता है और खाने की बाते किसी पर लादी नहीं जा सकती दिर दिरे मन बदलता है लोग करते भी है वैसे भी अपने जेश के मावसारी लोग ये एक नियम में रहकर ही मावसार करते मावसार करने वाले शरावन मास में नहीं खाते मावसार करने वाले गुरुवार को नहीं खाते ये मावसारी है तो भी भारती है तो उन्होंने अपने आपको सग्यम के एक परत में रखा है। मैं उसका समर्थन नहीं कर रहा हूं नहीं नीशेज भी कर रहा हूं। है शाकाहर वाइद्ना निक दुष्टीज अच्छा है, शाकाहर यूँन अच्छा है, माउसाहर से पानी की खपत बढ़ती है। लेकिन अब उसकी इंडस्टी हो गई, कतल खाने हो गई, उसमें जो प्रोसेश चलती है, उसमें तो अनाप्शानाप पानी खर्चा होता है। और पॉलीशन बढ़ता है, वह इक अलग बात है। ऐसी कहीं बातें चलती है, दुनिया के प्रवावनें चलती आये हैं, इसमें किसी का दोस्ट नहीं है, लेकिन समझ बूच कर ऐसे अपने जीवन सी जुडि बातों से हमको अपने आपको दूर करना पड़ेगा ना? और अपने आपको दूर करना पड़ेगा याने जिनकी इ प्रोडुसिंग इंड़स्री है तो मैं तभी मानूंगा जब बनाया हुआ मिट खपे गई नहीं क्योंकि कोई मावसार करे गई नहीं तो इसलिए समाज में छोटी जोटी बाते सुधर शिन जी अमारे बताते थे आज भी चलता है उनका बताया हुआ कि ग्लास आदा भरो आदा से जादा मत भरो भोजन के समय ग्लास भरते थे कभी आते थे वरगमें देखे ग्लास पुरे भरे है तो बुला के वो सारा पानी फिर से वापस गड़े में और आदा आदा भरो ऐसा करते थे क्योंकि आधा आधा ग्लास बचेगा तो कितनी बड़ी बच्चत होगी 130 करोड लोगों का रोज का आधा ग्लास एक समय का कितना पानी होता है कोई निकाली हिसाब तो बहुत बच्चत होती है और बच्चत होती है एक बात है लेकिन इस आचरन का प्रभाव ये होता है कि उस आचरन के पीछे समाज के सारे क्रिया का लापों को चलना पड़ता है समाज में जो वृत्तियां चलती है वे वसाहिश चलते हैं समाज के लिए चलते हैं समाज की जो आवश्चकता है उसके लिए चलते हैं और इसलिए ये आधते बदलना उसके लिए प्रबोधन करना ये बाते आवश्चक है रक्षन करना संपत्ति को बढ़ाना ये सारा करना पड़ेगा और इसलिए हमको मैं बहुत विस्तृत वरणन करता नहीं क्योंकि इस गो और इसलिए मैं इतना ही कहता हूँ कि ये समस्या ठीक होनी है तो ये जो सभी पंचा महाभूत है उनका हम फिर एक बार अपनी परंपरा की दुरुष्टी से परीचे करा ले हम उनको जाने और आज के दुनिया के अनुभव के आधार पर परीक्षा करके उस परीचे के आधार पर उनको माने और फिर उन पंचा महाभूक्तों के साथ एकात्म होकर जिवान प्रवाह में उनके साथ वहे जो मंत्री महर्दे ने वीडियो दिखाया वो यही संदेश देता है उनकी अपनी प्रकृती है हमारी अपनी प्रकृती है हम सब को साथ चलना है हम अगर उनके अनुमोधन के साथ उनको नियंतरन लेते है उनका शोशन न करते हुए उनका दोहन करते है तो वो तो इतने करुणा में है, वो हमको पालने वाले है, वो अपने को हमारे अनुकूल हमेशा रखते हैं, हम कृतक न रहें, तो वो कभी कृतक न नहीं होंगी, हमने उनको छोड़ दिया तो वो कुछ नहीं कर सकते हैं, इसलिए इस दृष्टी को हम जाने, उसको माने, उसके जैसा बने, और उसके आधार पर प्रत्यक इस पंचा महावथ के बारे में विचार करें, पूरे परियावरन का विचार ठीक हो, इस दृष्टी से, इस गोष्टी में, जला के बारे में बहुत से बाते कही गई है, कल कह आएंगे बहुत से उपक्रम चले उनके लिए भी उनसुजाओ का लाव है नए उपक्रम शुरू करने के लिए भी उनका लाव है इस गोष्ठी से वापस जाते समय जो पहले से ऐसे कामों में लगे है वो एक संकल्प करे कि ऐसा काम करने वाले और पाँच लोग मैं घड़ा करूँगा अलग-अलग शित्रों में और जिनोंने अभी ऐसा हाथ नहीं लगाया वो शुरू करे और बहुत-बड़ा कारिक्षेतर चुननी की जुरुरत नहीं हमारे अपने घर में कुटुम्ब में जो पानी की खपत होती है उसका निदिक्षन करके उसको कम कैसा कर सकते हैं यहां से भी प्रारंब किया तो भी प्रत्यक्ष जल्लस उरक्षन में हम एक बड़ा योगदान कर सकेंगे ऐसा उद्यम खड़ा हो जाएगा वो उद्यम खड़ा हो उद्यम खड़ा होने से हमको उत्तर मिलेगा हमारे देश के लिए उत्तर मिलेगा संपूर्ण विश्व को इन सारी समस्याओं से समाधान मिलने वाला है और वैसा समाधान देना एक उबरते देश के नाते और हमारा इश्वर प्रदत्त करता हुए इस नाते हमारा दाइत्व बनता है उस दाइत्व को हाथ में लेकर हम आगे चले अपने दुर्ष्टी को समझ कर चले इतना ही एक अनुरोद आपके सामने रखता हूँ और मेरे चार शब्दा समाधा करता हूँ आपके सामने प्रदत्त करता है